नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल PharmacyPoint में। तो दोस्तों आज हम फिर से drug store and business management का टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों जो आपका DSBM सब्जेक्ट है इसको कॉमर्स और अकाउंटिंग के अंदर डिवाइड किया गया है। तो दोस्तों जो आपका कॉमर्स का सेक्शन है वो आज ख़त्म होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज हम तीन दोस्तों आज हम तीन चैप्टर के टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसमें कि है पर्सनल मैनेजमेंट, Banking and Finance, जिसमें कि आपका कैपिटल एंड इट्स रिसोर्सेज या फिर सोर्सेज, इसके बारे में दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं बिना डिले किए हुए। दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं। और हमारे सामने दोस्तों जो पहला चैप्टर है वो है पर्सनल मैनेजमेंट। तो दोस्तों पर्सनल का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे दोस्तों जैसे आप कोई फैक्ट्री चला रहे हैं या फिर कोई बिजनेस कर रहे हैं तो दोस्तों वहाँ पर आपको मैन पावर की आवश्यकता लगती है, वर्कर की आवश्यकता लगती है, एम्प्लॉय जिसको कहते हैं। तो दोस्तों तो ये हमारा पर्सनल मैनेजमेंट होता है। तो चलिए दोस्तों हम पर्सनल मैनेजमेंट के चैप्टर्स को देख लेते हैं। तो इसमें लिखा है कि पर्सनल मैनेजमेंट, तो दोस्तों जो भी हमारा पर्सनल मैनेजमेंट है ये हमारा वर्कर, एम्प्लॉय, लेबर से रिलेटेड होता है। तो इसमें लिखा है कि deal with effective control and use of man power. जी हाँ दोस्तों, जो भी आप दोस्तों जो भी आपकी फैक्ट्री के अंदर या फिर दोस्तों जो भी आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वहाँ पर जो भी लेबर काम करती है या फिर जो भी एम्प्लॉय काम करते हैं दोस्तों, वहाँ पर उनका इफेक्टिव कंट्रोल और यूज करना ही आपका पर्सनल मैनेजमेंट होता है। और दोस्तों इसको हम लेबर मैनेजमेंट या फिर मैन पावर मैनेजमेंट भी कहते हैं। और दोस्तों ये कंसीडर करता है कि labour is life full item. तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा सही ऑप्शन है वो हमारा चौथा वाला सही ऑप्शन है। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो को हम देख लेते हैं। तो इसमें लिखा है कि importance of personnel management are. जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर पर्सनल मैनेजमेंट का इंपॉर्टेंस क्या होगा दोस्तों, जो भी आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या फिर फैक्ट्री है दोस्तों, वहाँ पर वर्कर्स, लेबर या फिर जो भी एम्प्लॉय हैं दोस्तों, तो उनका वर्क ठीक होना चाहिए दोस्तों। तो उससे क्या होगा कि वो जो आपके वर्कर हैं, एम्प्लॉय हैं, अगर वो अच्छे से काम कर करते हैं, उनका स्किल अच्छा है दोस्तों, तो आपको पैसा कम लगाना पड़ेगा, फाइनेंस आपका कम खर्चा होगा। इसके अलावा दोस्तों जो भी आपकी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसका टर्नओवर हर साल बढ़ेगा और इसके अलावा जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों उसका प्रॉफिट भी बढ़ता चला जाएगा। तो ये सभी इंपॉर्टेंस होते हैं मैन पावर अच्छे होने के। तो इसमें हमारा पर्सनल मैनेजमेंट का क्या-क्या इंपॉर्टेंस हो सकता है, तो इसमें लिखा है finance, employ turnover, increase profitability and all of the above. तो जो हमारा सही ऑप्शन है यहाँ पर वो है ऑल ऑफ द अबव का। तो चलिए इसके बाद अगला सवाल देख लेते हैं। तो इसके अंदर पूछा है कि मेथड ऑफ पर्सनल मैनेजमेंट। तो दोस्तों पर्सनल मैनेजमेंट के क्या-क्या मेथड हो सकते हैं, तो ये होता है जॉब एनालिसिस, इसके अलावा जॉब डिस्क्रिप्शन, और job specification and all of the above. तो दोस्तों जो हमारा यहाँ पर सही आंसर है वो है ऑल ऑफ the above, यानी कि मेथड ऑफ पर्सनल मैनेजमेंट दोस्तों आप कैसे करेंगे। अब जैसे यहाँ पर लिखा है जॉब एनालिसिस, यहाँ दोस्तों जैसे आपका कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस है या फिर कोई फैक्ट्री है दोस्तों, तो वहाँ पर किस तरह का वर्क किया जाता है दोस्तों। और इसके अलावा जॉब डिस्क्रिप्शन दोस्तों, अब जो भी आपके यहाँ वर्क होता है और तो दोस्तों वहाँ पर जॉब का डिस्क्रिप्शन क्या होगा, यानी कि आप जो जॉब देने वाले हैं, नौकरी देने वाले हैं दोस्तों, वहाँ पर क्या वर्क होता है और उस वर्क को, और दोस्तों उस वर्क को जो भी आपका लेबर आएगा, वर्कर आएगा, उसको कैसे करेगा। और दोस्तों जो हम जॉब देने वाले हैं उसकी स्पेसिफिकेशन क्या होगी, फीचर क्या होगी दोस्तों, ये सभी जॉब, ये सब आपका जॉब स्पेसिफिकेशन में आता है। तो दोस्तों ये सभी पर्सनल मैनेजमेंट यानी कि मैन पावर मैनेजमेंट का ही ये सब पार्ट्स है, हिस्सा होता है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो यहाँ के है कि principles of personnel management are, यहाँ दोस्तों जो भी हमारा पर्सनल मैनेजमेंट है, मैन पावर मैनेजमेंट है, उसके कुछ प्रिंसिपल या फिर रूल्स क्या हो सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दिया गया है maximum individual development, scientific selection और हाई मोरल। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा सही आंसर है वो है ऑल ऑफ the above. और इसके बाद हम एक एक पॉइंट को क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि मैक्सिमम इंडिविजुअल मैनेजमेंट, तो दोस्तों इसमें क्या होता है, जो भी आपके वर्कर्स हैं, एम्प्लॉय हैं, वो दोस्तों एबल होने चाहिए। जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है उसको फुलफिल करने के लिए। और दोस्तों इसके अलावा इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है कि वर्कर्स एबिलिटी, प्रोडक्टिविटी एंड, इसमें दिया है ability, productivity and efficiency should be used for organisation. यह दोस्तों जो भी आपके वर्कर्स हैं, लेबर हैं या फिर एम्प्लॉय हैं दोस्तों, जो उनका एबिलिटी है, प्रोडक्टिविटी है और एफिशिएंसी है, उसका यूज सही तरीके से होने चाहिए, सही दिशा में होना चाहिए। तो चलिए इसके बाद अगला पॉइंट देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा है साइंटिफिक सिलेक्शन। यहाँ दोस्तों right person for right job. यहाँ दोस्तों जो भी आपके यहाँ जॉब है उसके लिए दोस्तों राइट पर्सन यानी कि सही बंदा होना चाहिए, जो कि दोस्तों क्योंकि दोस्तों उस काम को कर सके। और इसमें लिखा है कि proper coordination between work and worker. जी हाँ दोस्तों, जो भी आपकी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वहाँ पर जो भी जॉब है डिस्क्रिप्शन, वहाँ पर उसका जो भी वर्कर है उसका कोऑर्डिनेशन होना चाहिए वर्क और वर्क के वर्कर के बीच में। यानी कि आप किसी ऐसे बंदे को नहीं लेंगे जिसको वो स्पेसिफिक काम नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों अगर ऐसा होता है तो जो भी वर्क है और जो भी वर्कर है उसके बीच अच्छा कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाएगा। और इसमें लिखा है कि हाई मोरल, तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, इसमें लिखा है कि ideal wage or salary should be offered by organisation. यहाँ दोस्तों जो भी वर्कर है, एम्प्लॉय है, लेबर है, उनको सही सैलरी या फिर सही दिहाड़ी मिलनी चाहिए। वेजेस का मतलब होता है दिहाड़ी देना और सैलरी का मतलब होता है तनख्वाह। तो दोस्तों इससे क्या होगा, जो भी वर्कर्स होंगे उनका मोराल हाई बना रहेगा और वो कंपनी के लिए या फिर या फिर दोस्तों आपका जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके लिए बेहतर तरीके से काम कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा है the morale will become high and they will work with care and intention. यहाँ दोस्तों जो भी आपके वर्कर होंगे वो केयर और इंटेंशन के साथ आपके ऑर्गेनाइजेशन में आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करेंगे। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो इसके अंदर पूछा है कि सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट। दो अब यहाँ पर लिखा है रिक्रूटमेंट का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है जॉब हायर करना। जी हाँ दोस्तों, तो इसमें लिखा है कि internal source, external source, both one and two and none of the above. तो दोस्तों यहाँ पर रिक्रूटमेंट का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, अपनी कंपनी के अंदर, बिजनेस के अंदर जो भी वर्कर्स हैं या फिर एम्प्लॉय हैं उनको दोस्तों उनको हायर करना या फिर उनका या फिर दोस्तों उनको अपॉइंट करना, इसी को हम रिक्रूटमेंट कहते हैं। तो जो हमारा इंटरनल सोर्स है दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है कि जो एम्प्लॉय पहले से आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर रहे हैं दोस्तों, उनको हम प्रमोशन दे देते हैं, उसी को हम इंटरनल सोर्स कहते हैं। और इसके बाद एक्सटर्नल सोर्स क्या है दोस्तों, मैं आपको इसके बारे में इसके बारे में बताने वाला हूं। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो हमारा है बोथ वन एंड टू, यानी कि सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट हमारे दो टाइप के हो सकते हैं। पहला आपका इंटरनल सोर्स हो, हो सकता है और दूसरा आपका एक्सटर्नल सोर्स होता है। तो इसमें दिया है कि external sources of recruitment are. तो दोस्तों आपको बताना है कि यहाँ पर एक्सटर्नल सोर्स क्या हो सकता है रिक्रूटमेंट का। तो दोस्तों यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पर दिया गया है former employee, advertising, direct recruitment and all of the above. तो दोस्तों जो भी एम्प्लॉय आपके यहाँ पहले काम करते थे दोस्तों, आप उनको फिर से हायर कर सकते हैं। इसके अलावा एडवर्टाइजिंग दिया दोस्तों, आप विज्ञापन देख सकते हैं कि आप विज्ञापन देख सकते हैं कि जो कंपनी है यहाँ पर इतने बंदों की आवश्यकता है, ये वर्क रहेगा। और इसमें लिखा है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। जी हाँ दोस्तों, आप डायरेक्ट रिक्रूटमेंट भी कर सकते हैं। तो ये सभी एक्सटर्नल सोर्स होते हैं रिक्रूटमेंट करने के। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि प्रोसेस ऑफ रिक्रूटमेंट। जी हाँ दोस्तों, जो भी रिक्रूटमेंट होगा उसका प्रोसेस क्या होता है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आप तो सबसे पहले आप एप्लीकेशन मंगवाएंगे, उसके बाद इंटरव्यू लेंगे, उसके बाद अपॉइंटमेंट देंगे। तो ये सभी प्रोसेस ऑफ रिक्रूटमेंट होता है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो इसमें पूछा है कि ट्रेनिंग क्या होती है दोस्तों। तो आपको पता होगा ट्रेनिंग बेसिकली क्या होता है। तो इसमें लिखा है कि act of increasing knowledge and skill of employee. यहाँ दोस्तों जो हमारा ट्रेनिंग का जो हमारा ट्रेनिंग का उद्देश्य होता है, उसके पीछे उद्देश्य ये होता है कि जो भी हमारे एम्प्लॉय हैं, उनका नॉलेज और स्किल को बढ़ाया जाए दोस्तों फॉर ए पार्टिकुलर जॉब या फिर वर्क। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद हम ट्रेनिंग से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग, या दोस्तों हम ट्रेनिंग को क्यों देते हैं, तो दोस्तों जो इसके पीछे ऑब्जेक्ट होता है वो होता है इंक्रीज प्रोडक्टिविटी। या दोस्तों जो भी हमारे यहाँ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं या फिर वर्कर काम कर रहे हैं दोस्तों, उनका स्किल अच्छा होगा तभी वो अच्छा काम कर पाएंगे। इसके अलावा इसमें लिखा है रिड्यूस सुपरविजन। जी हाँ दोस्तों, जो एम्प्लॉय अच्छे होंगे उनको स्किल आता होगा और दोस्तों उनको अपना काम बेहतर तरीके से आता होगा, तो दोस्तों आपको इंस्पेक्शन नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा इस, इसमें लिखा है रिड्यूस एक्सीडेंट। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपकी कंपनी के अंदर मशीनरी लगी हुई है दोस्तों, अगर वहाँ पर अनस्किल लेबर होंगे, अनस्किल एम्प्लॉय होंगे दोस्तों, तो वहाँ पर एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं दोस्तों, जिससे कि आपका नुकसान हो जाएगा, आपकी मशीनें ख़राब हो जाएंगी। तो ये सभी इंपॉर्टेंस होता है ट्रेनिंग देने का। तो जो तो जो हमारा सही आंसर है वो है ऑल ऑफ the above का। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो इसमें पूछा है कि personnel policies are blank of the organisation. जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर लिखा है कि जो भी आपका जो भी आपका पर्सनल पॉलिसी है या फिर मैन पावर पॉलिसी है आपकी कंपनी का, वो क्या होता है दोस्तों, तो ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान होता है दोस्तों। जो भी आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, फैक्ट्री है दोस्तों, उसका कुछ बेसिक रूल होता है और उसी के अंदर आपका पर्सनल पॉलिसी जाती है कि हमें दोस्तों हमें किस तरह के लोगों को अपॉइंटमेंट करना है और इसके अलावा दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होने वाली है। तो ये सभी चीज़ें आपके पर्सनल पॉलिसी के में आती हैं। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर नाइन आ चुका है और इसमें दिया है कि personnel management deal with human resources with. तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो हमारा पर्सनल मैनेजमेंट है वो किससे डील करता है। तो दोस्तों ये डील करता है प्रोक्योरमेंट, डेवलपमेंट और मोटिवेशन से। तो जो हमारा सही आंसर है वो है ऑल ऑफ the above का। तो चलिए इसके बाद अगला सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो सवाल पूछा गया है वो सभी बैंकिंग से पूछे गए हैं। तो दोस्तों इसमें पूछा है कि बैंक डील इन, तो दोस्तों बैंक किससे डील करता है, तो दोस्तों इसमें दिया है मनी और क्रेडिट। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा बैंक है वो मनी और क्रेडिट के अंदर डील करता है। तो हमारा बोथ वन एंड टू का ऑप्शन जो है ये हमारा सही ऑप्शन है। तो चलिए दोस्तों इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। और यहाँ पर पूछा है कि बैंक, तो इसमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है एक्सेप्ट डिपॉजिट फ्रॉम पब्लिक। यहाँ दोस्तों जो भी बैंक होता है वो पब्लिक से डिपॉजिट करवाता है। और इसमें लिखा है कि पे इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट। यहाँ दोस्तों आप अपने सेविंग अकाउंट के अंदर जो भी पैसा रखते हैं दोस्तों, आपको उस पर कुछ ब्याज मिलता है, कुछ आपको इंटरेस्ट मिलता है। और इसमें लिखा है lends money to public and charge interest on money. जी हाँ दोस्तों, बैंक हमें लोन भी प्रोवाइड करता है, लेकिन उसके लिए आपको कुछ चार्जेस पे करने पड़ते हैं और ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों ये सभी हमारे बैंकिंग के कार्य होते हैं। तो हमारा ऑल ऑफ the above का जो ऑप्शन है ये हमारा सही ऑप्शन है।
तो चलिए इसके बाद अगला सवाल दोस्तों हम देख लेते हैं। अगला सवाल क्या पूछा गया है बैंकिंग चैप्टर से। तो इसके बाद अगला चैप्टर पूछा गया है कि banking regulation act passed in, यानी कि बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को कब पास किया गया था दोस्तों। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि आपका सही ऑप्शन है उन्नीस सौ उनचास के अंदर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को पास किया गया था। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो इसके अंदर पूछा है कि the central bank of India, तो दोस्तों आपको बताना है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कौन सा है या फिर मदर बैंक ऑफ इंडिया कौन सा है। तो दोस्तों जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है इसी को हम सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया या फिर मदर बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं, क्योंकि यही इंडिया के अंदर सारे बैंकों को दोस्तों संचालित करता है और ये आपका इसी को हम आरबीआई कहते हैं, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में सिचुएटेड है, स्थित है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर चौदह आ चुका है दोस्तों, और यहाँ पे आपको बताना है कि टाइप्स ऑफ बैंक बताने हैं। तो यहाँ पे लिखा है बैंक्स आर क्लासिफाइड एज. तो दोस्तों जो भी हमारे बैंक्स हैं उनको हम कमर्शियल बैंक में, इंडस्ट्रियल बैंक में, कोऑपरेटिव बैंक्स में इनको हम डिवाइड कर सकते हैं। तो जो हमारा यहाँ पर सही ऑप्शन है वो है ऑल ऑफ the above हमारे यहाँ पर सही ऑप्शन है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं दोस्तों। तो हमारे सामने पूछा है कि एग्जाम्पल ऑफ गवर्नमेंट बैंक। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि इसमें से गवर्नमेंट बैंक कौन सा है। तो इसमें लिखा है state bank of India, Punjab national bank, Allahabad bank. तो दोस्तों ये सभी हमारे सरकारी यानी कि गवर्नमेंट बैंक होते हैं। तो हमारा ऑल ऑफ the above का ऑप्शन जो है ये हमारा सही ऑप्शन है। इसके बाद हमारे सामने क्वेश्चन नंबर सोलह आ गया है। इसमें पूछा है कि एग्जाम्पल ऑफ प्राइवेट बैंक। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ प्राइवेट बैंकों के नाम दिए गए हैं, जैसे कि आपका H D F C bank हो गया, आई सी आई सी आई बैंक हो गया, पेटीएम बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया। दोस्तों ये सभी आपके प्राइवेट बैंक होते हैं। तो जो हमारा सही ऑप्शन है वो है ऑल ऑफ the above का। और, और इसमें एक ऑप्शन दिया है पेटीएम बैंक। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम बैंक भी जो आपका है ये एक प्राइवेट बैंक है। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह आ चुका है और इसमें दिया है कि ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी अवेलेबल ऑन। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी दोस्तों किस तरह के बैंक अकाउंट में मिलती है। तो दोस्तों जो भी आपका करंट अकाउंट होता है, बिजनेस अकाउंट होता है दोस्तों, वहाँ पर आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलती है। तो दोस्तों इसके पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होती है। तो दोस्तों जैसे आप कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चला रहे हैं या फिर आपका करंट अकाउंट दोस्तों आपने खोला है और वो आपका बिजनेस करंट अकाउंट है, तो दोस्तों आपने पाँच हज़ार रुपये का दोस्तों आपने किसी को चेक बना कर दिया दोस्तों, आपने पाँच हज़ार रुपये का चेक किसी को बना दिया, लेकिन दोस्तों जो भी आपका करंट अकाउंट है उसके अंदर केवल चार हज़ार पाँच सौ रुपये ही पड़ा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, जो आपका करंट अकाउंट है उसके अंदर सिर्फ पैंतालीस सौ रुपये है दोस्तों, लेकिन आपने पाँच हज़ार रुपये का आपने चेक बना के दे दिया है। तो दोस्तों जब आप चेक बना के देंगे और दोस्तों आप जिसको चेक बना के देंगे वो उस चेक को बैंक में लगा देगा पैसे निकालने के लिए। तो दोस्तों जो आपका अकाउंट है वहाँ पर तो पाँच सौ रुपये कम है दोस्तों, तो उसको पैसा कैसे मिलेगा? तो दोस्तों जो भी आपका बैंक होगा वो अपनी तरफ से उस पाँच सौ रुपये को लगा देगा दोस्तों। तो जिससे क्या होगा कि जो आपका पैंतालीस सौ है प्लस पाँच सौ, ये आपका पाँच हज़ार पूरा हो जाएगा। और दोस्तों जो भी चेक आपने जिसको दिया है वो चेक आपका बाउंस नहीं होगा और वो चेक से पैसा वो आदमी निकाल लेगा। लेकिन दोस्तों जो आपको पाँच सौ रुपये बैंक देगा दोस्तों, ये पाँच सौ रुपये आपको बैंक को बाद में पे करना पड़ेगा। दोस्तों इसी फैसिलिटी को हम ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी कहते हैं। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर अठारह आ चुका है और इसमें पूछा है कि first time in India when banks are nationalise. जी हाँ दोस्तों, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो दोस्तों ये उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर किया गया था दोस्तों। इसके पहले कोई भी बैंक अकाउंट में खाता नहीं खोल दोस्तों इसके पहले कोई भी बैंक अकाउंट के अंदर अपना अकाउंट नहीं ओपन कर सकता था। लेकिन दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद कई सारे बैंकों को सरकारी बैंक बना दिया गया, जिसकी वजह से दोस्तों कई लोग अपना बैंक अकाउंट सरकारी बैंकों में खोल सकते थे। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर उन्नीस आ चुका है और इसके अंदर पूछा है कि लैंड मॉर्टेज बैंक्स क्या होते हैं। तो दोस्तों इसमें लिखा है कि also called land development bank. जी हाँ दोस्तों, जो हमारे लैंड मॉर्टेज बैंक होते हैं इनको हम लैंड डेवलपमेंट बैंक भी कहते हैं। और दोस्तों ये हमें लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड कराते हैं, जैसे दोस्तों दस साल के लिए, बीस साल के लिए। और दोस्तों ये जो हमारे लैंड मॉर्टेज बैंक होते हैं दोस्तों, ये हमें लोन देते हैं कब? जब हम इनके पास जब हम इनके पास एग्रीकल्चर लैंड यानी कि खेत या फिर अदर प्रॉपर्टीज़ के पेपर इनके पास हम बंधक रखते हैं तो दोस्तों ये हमें लोन प्रोवाइड कराते हैं। तो दोस्तों इन्हीं को हम लैंड मॉर्टेज बैंक्स कहते हैं। तो जो यहाँ पर स्टेटमेंट लिखे गए हैं दोस्तों वो सभी सही हैं, यानी कि हमारा ऑल ऑफ the above का ऑप्शन जो है ये हमारा सही है कि जो हमारा लैंड मॉर्टेज बैंक है इसको हम लैंड डेवलपमेंट बैंक भी कहते हैं। इसके अलावा ये लॉन्ग टर्म लोन्स प्रोवाइड कराते हैं। और दोस्तों ये लोन प्रोवाइड कराने के लिए एग्रीकल्चर लैंड या फिर प्रॉपर्टीज के पेपर अपने पास अपने पास दोस्तों गिरवी रखते हैं। तो ये ये हमारा सही ऑप्शन है ऑल ऑफ the above का। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं जो कि आपका पूछा है, जो कि आपका पूछा है फाइनेंसिंग वाले चैप्टर से। तो दोस्तों इसमें लिखा है कि फिक्स्ड कैपिटल आर. जी हाँ दोस्तों, जब भी आप कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या फिर बिजनेस स्टार्ट करते हैं दोस्तों, तो जो भी उसका लैंड होता है, बिल्डिंग होता है, मशीनरी होता है, फर्नीचर होता है दोस्तों, ये सभी चीज़ों के अंदर आप जो एक्सपेंसेस करते हैं दोस्तों उसी को हम फिक्स्ड कैपिटल कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर फिक्स्ड का मतलब क्या होता है? फिक्स्ड का मतलब होता है स्थायी। जी हाँ दोस्तों, जो अपने बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए लैंड के अंदर, बिल्डिंग के अंदर, मशीनरी के अंदर, फर्नीचर के अंदर दोस्तों आपने पैसा लगा दिया दोस्तों, ये सब पैसा आपका फिक्स हो गया दोस्तों, तो इसी को हम फिक्स्ड कैपिटल कहते हैं। और दोस्तों इसको हम लॉन्ग टर्म कैपिटल भी कहते हैं। <clears throat> तो दोस्तों जो हमारा यहाँ पर सही ऑप्शन है वो है बोथ वन एंड टू, यानी कि फिक्स्ड जो, यानी कि जो हमारा फिक्स्ड कैपिटल है ये हमारा लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, फर्नीचर, और इसको हम लॉन्ग टर्म कैपिटल भी कहते हैं। तो जो हमारा सही आंसर है वो है बोथ वन एंड टू का। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं दोस्तों। तो इसमें लिखा है वर्किंग कैपिटल आर. तो दोस्तों जो पैसा हमारा वर्किंग के अंदर यूज होता है दोस्तों उसी को हम वर्किंग कैपिटल कहते हैं। जैसे इसमें लिखा है वेजेस का मतलब क्या हो गया, दिहाड़ी, जो भी हमारे एम्प्लॉय हैं, लेबर है दोस्तों, उनको डेली पैसा देना होता है। इसके अलावा इसमें सैलरी लिखा हुआ है, रॉ मटेरियल लिखा हुआ है, फ्यूल लिखा हुआ है। तो ये सभी दोस्तों हमारे वर्किंग कैपिटल होते हैं। यानी कि बिजनेस को रन करने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को रन करने के लिए दोस्तों जो भी दोस्तों जो भी आपका डेली का खर्चा होता है उसी को हम वर्किंग कैपिटल कहते हैं। <clears throat> और दोस्तों इसमें क्या दिया है कि जो हमारा वर्किंग कैपिटल है दोस्तों इसको हम सर्कुलेटिंग कैपिटल या फिर रिवॉल्विंग कैपिटल भी कहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सर्कुलेटिंग का मतलब क्या होता है, घूमना, और यहाँ पर रिवॉल्विंग का, और जो यहाँ पर लिखा है रिवॉल्विंग का भी मतलब घूमना होता है। तो जो हमारा कैपिटल हमेशा घूमता रहता है, आता है जाता है, आता है जाता है, आप इसको ऐसे आप इसको ऐसे समझ सकते हैं दोस्तों। तो ये हमारा वर्किंग कैपिटल होता है। तो जो हमारा सही ऑप्शन है वो है बोथ वन एंड टू का। तो चलिए दोस्तों इसके बाद अगला सवाल देख लेते हैं क्या पूछा गया है। तो इसमें दिया है दोस्तों कि source of long term finance. जी हाँ दोस्तों, आपको लॉन्ग टर्म फाइनेंस कौन प्रोवाइड करा सकता है? तो दोस्तों जो भी आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, बिजनेस है दोस्तों, आप उसके शेयर किसी को बेच सकते हैं। तो दोस्तों उससे आपको लॉन्ग टर्म पैसा मिल सकता है। इसके अलावा इसमें लिखा है इंडस्ट्रियल फाइनेंस, फाइनेंस कौन, इंडस्ट्रियल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपके कॉमर्शियल बैंक हैं या फिर इंडस्ट्रियल बैंक है दोस्तों, वो आपको लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड करा सकते हैं। और इसमें लिखा है कि री इन्वेस्टिंग ऑफ रिटेन अर्निंग। जी हाँ दोस्तों, आपने पहले जो भी पैसा कमाया है और दोस्तों आपने उस पैसे से लैंड या फिर या फिर दोस्तों आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदा है दोस्तों, दोस्तों आप उस प्रॉपर्टी को सेल करके भी आप वहाँ से पैसा निकाल सकते हैं, यानी कि फाइनेंस दोस्तों आप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये सभी हमारा सोर्स होता है लॉन्ग टर्म फाइनेंस का। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। तो हमारे सामने पूछा है कि क्वेश्चन नंबर 23 आ चुका है और दोस्तों इसके अंदर पूछा है कि शॉर्ट टर्म फाइनेंस के सोर्स क्या हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इसमें लिखा है कस्टमर एडवांस। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपके कस्टमर है दोस्तों आप उनसे कुछ पैसा एडवांस में ले सकते हैं। <clears throat> इसके अलावा इसमें दिया है ट्रेड क्रेडिट। जी हाँ दोस्तों, आप ट्रेड क्रेडिट भी ले सकते हैं, मार्केट से आप पैसा ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें लिखा है कि इंस्टॉलमेंट क्रेडिट। यहाँ दोस्तों इसमें लिखा है इंस्टॉलमेंट क्रेडिट, यानी कि दोस्तों आप कुछ इंस्टॉलमेंट में भी आप कुछ लोन ले सकते हैं। तो ये सभी हमारा शॉर्ट टर्म क्रेडिट, ये सभी हमारा शॉर्ट टर्म फाइनेंस के कुछ सोर्सेज हो गए। तो चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों ये इस वीडियो का लास्ट सवाल था और दोस्तों इसी के साथ आपका कॉमर्स का जो दोस्तों इसी के साथ जो आपका कॉमर्स का सेक्शन है डीएसबीएम के अंदर वो हो चुका है ख़त्म। और दोस्तों कल से हम स्टार्ट करेंगे अकाउंटिंग के। तो दोस्तों कल से हम अकाउंटिंग के टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे, जिसके अंदर दोस्तों हम जर्नल, लेजर, इसके अलावा बजटिंग और जो आपका दोस्तों आपका नॉमिनल अकाउंट, पर्सनल अकाउंट, दोस्तों जो भी आपका अकाउंटिंग के अंदर चैप्टर दिए गए हैं दोस्तों उनके हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कल से स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सकेंगी। तो दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।